स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं मीना। सफ़ेद बालों को काला करने के लिए अगर आप हेयर डाई केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है आपके बाल डैमेज होंगे, बालों का टूटना झड़ना स्टार्ट होगा और बाकी के काले बाल भी सफ़ेद होंगे। तो क्या करें सफ़ेद बालों को काला करने के लिए, वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। एक ऐसा गजब का रामबाण नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिससे आप नेचुरल अपने सफ़ेद बालों को काला कर पाएंगे। देखिए, आयुर्वेद उपचार जो है वो टाइम लेता है अपना असर दिखाने में। रेडीमेड प्रोडक्ट्स की तरह नहीं है कि एक बार आपने अप्लाई किया और आपके बालों को बिल्कुल काला कलर मिल जाएगा। वो आपके बालों को कलर जो है वो धीरे धीरे मिलेगा और जो आपके बालों को कलर मिलेगा वो जड़ से मिलेगा। क्या है कि दोस्तों, हमारे हेयर फॉलिकल्स में एक मेलेनिन नाम का तत्व पाया जाता है जो हमारे बालों को कलर देता है। जब मैलेनिन का प्रोडक्शन बिल्कुल बंद हो जाता है तब हमारे बाल जो है वो सफ़ेद होना स्टार्ट हो जाते हैं। जब मैलेनिन का प्रोडक्शन बिल्कुल प्रॉपर होता है तो हमारे बाल काले होते हैं। जब उसका प्रोडक्शन थोड़ा कम होता है तो हमारे बाल ब्राउन शेड के होते हैं और जब मेलेनिन का प्रोडक्शन बिल्कुल बंद हो जाता है तब हमारे बाल जो हैं वो सफ़ेद होना स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन कुदरत की देन है, हमारे पास ऐसी बहुत सी नेचुरल चीज़ें हैं हमारे आसपास जिनका यूज़ करके हम मेलेनिन के प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं और अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। तो क्या है वो नेचुरल चीज़ें, वो जाने से पहले आप, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, जो आप हमेशा भूल जाते हैं सो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए इसे जितना हो सके। तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं।
आपको सरसों का तेल लेना है। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम की मात्रा में सरसों का तेल लिया है। आप जितना चाहे उतना ले सकते हैं, मतलब महीने भर के लिए इस तेल को आप स्टोर करके रख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है, गुणों से भरपूर है। तो एक कांच की एयर टाइट साफ सुथरे कंटेनर में आपको सरसों का तेल लेना है और इसके बाद आपको चाहिए करी पत्ता लिप्स। 10 से 12 आपको करी पत्ता लिप्स चाहिए, मीठी नीम की पत्तियाँ आपको ड्राई फॉर्म में मिल जाए ड्राई फॉर्म में डाल दीजिए, फ्रेश मिल जाए तो फ्रेश डालिए, फ्रेश तो बहुत ही लाभ करेंगी। तो फ्रेश करी पत्ता लिप्स आप इसमें डाल दें तेल की मात्रा के हिसाब से। और इसके बाद आपको चाहिए कड़वी नीम की पत्तियाँ, ये भी आपको 10 से 12 चाहिए तेल के अकॉर्डिंग, तेल की मात्रा के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये भी आपके पास ड्राई फॉर्म में है तो आप ड्राई फॉर्म में इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी लोग जो है काफ़ी चीज़ों को सुखा करके स्टोर करके रखते हैं, तो ऐसे में ड्राई फॉर्म में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फ्रेश मिल जाए तो आप फ्रेश का ही इस्तेमाल कीजिएगा, फ्रेश पत्तियों का, वो आपको ज़्यादा लाभ करेंगी। तो अच्छे से स्पून की हेल्प से मिक्स कीजिए और मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगा करके कम से कम चार दिन लगातार इसे आप धूप दिखाएंगे। चार दिन की धूप लगने के बाद पाँचवें दिन आप इस तेल का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। ये आपके बालों को, सफ़ेद बालों को काला करने में, बालों की और समस्याएं दूर करने में बहुत बढ़िया काम करेगा। बहुत ही बढ़िया गुणों से भरपूर आपका तेल बन कर के तैयार है।
तो कैसे आप इस तेल का इस्तेमाल करेंगे कि रात को सोने से पहले अपने बालों पर, बालों की जड़ों पर अच्छे से इसे मसाज करेंगे इस तेल से। कम से कम 10 से लेकर 15 मिनट तक लगातार अच्छे से मांग निकाल निकाल कर आप बालों की जड़ों से लेकर के बालों की पूरी टिप तक इसे आप मसाज करेंगे अच्छे से और ओवरनाइट के लिए, पूरी रात के लिए इसे लगाकर छोड़ देंगे। सुबह आप अपने बालों को धो सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। ऐसा दोस्तों आपको हफ्ते में दो बार ज़रूर करना है। वैसे भी आपको हफ्ते में दो बार ऑयलिंग ज़रूर करनी चाहिए। किसी भी ऑयल से आप को ऑयलिंग ज़रूर करनी चाहिए। जैसे एक पौधे को ग्रो करने के लिए उसे पानी देना बहुत ज़रूरी है, तभी वो ग्रो करता है, बढ़ता है, फूलता है। अगर आप पौधे को पानी नहीं देंगे तो वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं करेगा, वो सूख करके मुरझा जाएगा। वैसे ही बालों की कंडीशन हो जाती है। अगर आप बालों पर ऑयलिंग नहीं करते, ऑयल नहीं लगाते, चंपी नहीं करते किसी भी ऑयल से, तो सेम पौधे के जैसी हालत हो जा हो जाती है। जैसे आप पौधे को पानी नहीं देंगे वो मुरझा जाएंगे, वैसे ही आपके बालों की भी कंडीशन हो जाती है। अगर आप हफ्ते में दो बार किसी भी ऑयल से चंपी करते हैं तो आपके बाल जो हैं बेहद, बालों को भरपूर पोषण मिलता है, आपके बाल बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं, बालों की काफ़ी समस्याएं इससे दूर हो जाती हैं। तो ये ऑयल तो आपका बहुत बढ़िया बनकर के तैयार है, बहुत ही आपके बालों को पोषण देगा, आपके सफ़ेद बालों को काला करने में बहुत बढ़िया काम करेगा। तो कम से कम चार से लेकर पाँच महीने लगातार आप इस तेल का इस्तेमाल करेंगे तभी आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको पूरे पेशेंस के साथ इस तेल का बिल्कुल बताई हुई विधि के अनुसार इस्तेमाल करना है, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो दीजिए इजाज़त, thank you.